Good evening dear all. अभी CA इंस्टीट्यूट का अनाउंसमेंट आया है, आज 27 अप्रैल है। 21 और 22 मई से जो एग्जामिनेशन स्टार्ट होने वाला था Intermediate और Final का, वो अब पोस्टपोन हो गया है। कब पोस्टपोन हो गया, अब अगला शेड्यूल कब निकलेगा वो इन्होंने नहीं बताया, और वो बताना पॉसिबल भी नहीं है एक्चुअली, because Covid की सिचुएशन इंडिया में बहुत ही वॉलेटाइल हो रखी है, एकदम सब कुछ फ्लक्चुएट हो रहा है। मैं वेस्ट बंगाल में कैलकाटा में रहता हूँ, तो वेस्ट बंगाल में भी अभी इलेक्शन के रिजल्ट्स आने वाले हैं सेकेंड अप्रैल को, सेकेंड मई को एंड फिफ्थ मई को मोस्ट प्रॉब्ली मंत्रिमंडल बनेगा, तब जाके लॉकडाउन का फैसला हो जाएगा। तो बंगाल भी लॉकडाउन में पार्शियली या होली चला जाएगा। कई बड़े शहर ऑलरेडी पार्शियल या होल लॉकडाउन पे जा चुके हैं, ठीक है। सिचुएशन आज से एक साल पहले जो था उससे भयंकर ज़्यादा ख़राब ही है, हम सबको मालूम है। ऑलमोस्ट हम सब की फैमिली में, ठीक है, किसी ना किसी को अफेक्ट हुआ ही है, डेथ रेट्स भी हुए ही हैं, ठीक है। तो ये फैसला तो आना ही था, CMA इंस्टीट्यूट ने पहले ले लिया था, CA इंस्टीट्यूट ने आज बता ही दिया है। इन्होंने एक बात बताई है कि जब भी अगला शेड्यूल ये लोग डालेंगे उसके 25 दिन पहले इत्तला कर देंगे। तो ऐसा नहीं होगा कि अगला शेड्यूल जो, जो भी ये लोग जब भी डिसाइड करेंगे आपको 2 महीने का 3 महीने का वक्त देंगे, जिस दिन डिसाइड करेंगे हो सकता है वहां से 25 दिन बाद ही एग्जाम हो, ठीक है। तो प्लीज़ थोड़ा केयरफुल रहो, और जो भी स्टूडेंट है जो इस वजह से अनाउंसमेंट की वजह से एक होता है ना कि गुड भी होता है बैड भी होता है। अब तो खैर मतलब एक साल से ऐसी हालत हो गई कि इमोशन का ही नहीं पता चलता कि कब गुड होना चाहिए कब बैड होना चाहिए, कब खुश होए कब नहीं होए। सिंपल सी बात है, अपनी तैयारी जारी रखो। हो सकता है ये मई का जून जुलाई या अगस्त तक भी चला जाए। CMA वालों ने तो जुलाई एंड और फर्स्ट वीक ऑफ अगस्त तक ऑलरेडी पोस्टपोन कर दिया। CA इंस्टीट्यूट भी क्या पता इसको अगस्त तक ले जाए, और आगे सिचुएशन जैसे जैसे डेवलप होगा कंट्री में वैसे पता चलेगा। हो सकता है कि ये मर्ज होकर सीधा नवंबर के साथ ही हो, just like last year. Last year तो मई में एग्जाम हुआ ही नहीं था, पोस्टपोन करते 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 उसको फाइनली नवंबर में मर्ज कर दिया गया था। तो अभी कुछ भी बोलना इम्पॉसिबल है कि कितने ड्यूरेशन के बाद एग्जाम्स कंडक्ट होंगे। हताश होने की तो ज़रूरत नहीं है, because तुम्हारा प्लान अफेक्टेड नहीं होना चाहिए, तुम्हारे स्टडीज अफेक्टेड नहीं होना चाहिए। फोकस बरकरार रखो और जितनी बार और ज़्यादा पढ़ सकते हो, रिवाइज कर सकते हो, उतना ज़्यादा अच्छा है। एक चीज़ ज़रूर है कि जो भी ये विपदा आई है, जो प्रॉब्लम आई है, चाहे मतलब चाहे तुम पैंडेमिक को लेके, कोविड को लेके बोल लो, चाहे ये एग्जाम का पोस्टपोनमेंट को लेके बोल लो, ये किसी एक स्टूडेंट के साथ नहीं हुआ है, ये सबके साथ हुआ है। और ये पूरी की पूरी मतलब एजुकेशन सेक्टर को अफेक्ट करता है, खाली स्टूडेंट्स को नहीं, टीचर्स को भी, हम लोगों को भी अफेक्ट करता है। आप ये मत सोचो कि सर Teacher क्या जा रहा है। हाँ, एक तरह से मैं स्टूडेंट से ज़्यादा रिलीव्ड हूँ कि मुझे एग्जाम देने नहीं जाना है, पर आपको ये भी समझना कि as a teacher my work is to teach, तो डेफिनेटली मेरे बैचेस, मेरे classes, all that also gets affected due to exam delay and postponement, ठीक है। तो ये न्यूज़ आप लोगों के साथ शेयर करनी ज़रूरी थी। इन्होंने साफ बताया कि ये Intermediate और Final के लिए अनाउंसमेंट है, तो उसको पोस्टपोन किया है। और जो भी अगला अनाउंसमेंट इनका आएगा कि एग्जाम कब होगा, शेड्यूल नया कब आएगा, कम से कम 25 दिन का लैग ज़रूर रहेगा, ठीक है। जैसे आज 27 तारीख 21 22 एग्जाम चालू होना था, तो लगभग 25 दिन बाद चालू होना था, तो ये लोग कम से कम 25 दिन का लैग आपको देंगे जब भी अगला अनाउंसमेंट करेंगे, अगला शेड्यूल लाएंगे। मेरा तुम लोगों से एक ही सुझाव है, न्यूट्रल रहो, ज़्यादा हैप्पी या सैड दो तरफा होने की कोई ज़रूरत नहीं, न्यूट्रल रहो, जो अपना काम कर रहे थे करते रहो, make a study plan, live with discipline. मेरे को कुछ स्टूडेंट्स ने ये भी बोला था कि सर मेरे घर में जैसे किसी का प्रॉब्लम हो गया, अभी कुछ दिन पहले, दो चार दिन पहले मैंने वीडियो डाला था कि अटेंशन करो, फोकस करो, इसके ऊपर ही कुछ ऐसा था कि अवॉइड ऑल डिस्ट्रैक्शन। तो मुझे कुछ स्टूडेंट ने बोला भी था कि सर मेरे घर में ऐसे ऐसे हो गया, मैं तो पढ़ा कॉन्सेंट्रेट ही नहीं कर पा रहा हूँ। देखो अगर आपके घर में कोई भी अफेक्टेड हुआ है तो सबसे पहला हमारा लाइफ में काम होता है हमारी फैमिली का टेक केयर करना, रादर देन अपना करियर परस्यू करना। अगर आज मेरे भी घर में कोई बीमार पड़ जाए एकदम सगा बंदा, तो मुझे सब कुछ छोड़ना पड़ेगा, पहले मैं उसको अटेंड करूंगा। Family comes first for everybody, for you, for me, for everybody, सबके लिए। तो अगर ऐसा कोई सिचुएशन है तो पहले आप अपने घर वालों का केयर करोगे, एग्जाम बाद में होता रहेगा, छः महीने बाद भी होता रहेगा, ऐसी कोई बहुत बड़ी लाइफ में तुम डिले नहीं हो जाओगे, ठीक है। तो न्यूट्रल रहो और अपना काम करते रहो। Thank you.